दोस्तों आप जो यहाँ पर देख रहे हैं ये दोनों ही मेरे इंस्टाग्राम आईडी की लिंक है चाहे मैं बड़े वाले पे किलिक करूँ या छोटे वाले पे दोनों से ही मेरा इंस्टाग्राम आईडी ओपन होगा क्यूंकि दोस्तों मैंने मेरे इंस्टाग्राम आईडी ये वीडियो सभी के लिए बहुत informative होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैं link को short बनाना सिखाऊंगा साथ मैं ये भी सिखाऊंगा कि YouTube चैनल के साथ में short link को attach कैसे करेंगे तो सबसे पहले हम Instagram ID का link को short बना के channel का description में add करना सिखेंगे यहाँ पर हम Instagram app जो है open करेंगे link का option दिखरा इस पर एक बार click करेंगे तो आपका profile का link जो है copy हो जाएगा तो इस पर click करेंगे यहाँ से हम Instagram account से बाहर आएंगे और Chrome browser open करेंगे browser open करने के बाद में studio.youtube.com लिक करके search करेंगे यहाँ पर आपके channel का YouTube studio desktop mode में open हो जाएगा यहाँ पर एक profile का option दिखरा इस पर click करेंगे चोटा सा है यहाँ पर आप check कर पाएंगे कि आप इसी channel में link add करना चाहते हैं या कोई दूसरा channel में link आपको add करना तो यहाँ पर switch account का option दिखरा है इस पर click करके आप अपना channel बदल भी सकते हैं इसी channel में add करना है तो आपको एक left side में यहाँ पर यह वाला option दिख रहा है इस पर click करेंगे यहाँ पर जो आप देख रहे हैं इसको आप थोड़ा scroll करेंगे आपका detail ज़्यादा यहाँ पर feel नहीं किया हुए scroll करने की जरूत भी नहीं पड़ेगी यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको plus का option बना हुआ है और add link लिखा हुआ यहाँ पर देखेगा चोटा सा इस पर आप click करेंगे मैंने यहाँ पर पहले से बहुत सारे link यहाँ पर add करके रखा हुआ है इसलिए मेरा interface ऐसा कुछ दिख रहा है आप पहली बार link करेंगे तो नीचे आप यहाँ पर देख रहे हैं यह वाला option आपको दिखेगा तो इस पर आपको title लिखा हुआ link title इस पर click कर देना है यहाँ पर link का title जो है इसमें आप follow me on instagram ऐसा लिख सकते हैं इससे आपको follower बढ़ाने का chance बढ़ेगा तो मैं हैं यहाँ पर link देता हूँ follow me on instagram मैंने यहाँ पर follow me on instagram ऐसा title में लिख दिया है और यहाँ पर आपको link URL का option देखेगा इस पर आपको थोड़ी देर तक click करके रखना है यहाँ पर आपको paste का option आएगा इस पर click करेंगे तो जो आपने link copy किया था वो यहाँ पर paste हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों link के पीछे जो भी लिखावा इसको हम यहाँ से delete करेंगे दीरे दीरे आपको ज़्यादा delete नहीं करना है ध्यान रखना है मैं बताऊंगा आपके social media के username के पीछे जो भी यहाँ पर लगा हुआ एक्स्टा वो सब आपको यहाँ से delete कर लेना है जैसे मेरा इस्टा इडी का username take this for you यही है तो इसके पीछे एक्स्टा जो भी font लगा हुआ था वो सारा आटा देना है यूजर नेम आपको सही से रख लेना है जो भी आपका username है और social media के link का title और link दोनों यहाँ पर आपको सही से set कर देना है और आप उपर यहाँ पर देखेंगे तो एक publish का option मिलेगा publish इस पर click कर देना है इस पर click करेंगे नीचे आपको यहाँ पर एक option आएगा go to channel का इस पर click कर देना है जैसे ही go to channel पर click करेंगे तो आपके चैनल का description यहाँ पे open हो जाएगा, यहाँ पे देख सकते हो आप मेरे चैनल का description, यह देख सकते हो मैंने जो link एड़ किया था दोस्तों, यहाँ पर मैंने सभी social link को sort बना करके add किया मेरे channel के साथ में, यहाँ अभी जो Instagram का link एड़ किया था, इस पे click करके मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरा channel open होता है यहाँ यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, मेरा Instagram ID open हो गया तो यहाँ पे click करके आप मेरे को follow भी कर लेना, तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपने social media के link को छोटा भी बना सकते हैं, मतलब sort भी बना सकते हैं और अपने channel के साथ में attach भी कर सकते हैं, और आप इस video के नीचे comment करके मेरों को बताना की information आपको कैसा लगा, दोस्तों इस video को बनाने के लिए मैंने copy research किया, इससे मुझे भी पता चला की social media के link को sort में कैसे बनाया जाता है, और मैंने video के मद्यम से आपके साथ मैं भी share किया, तो दोस्तों इस video को एक like जरूर कर देना और मेरे channel को भी subscribe करके रखना, ऐसा ही informative video मेरे channel पर आपको मिलते रहेंगे, इस video में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए video के साथ मैं धन्यवाद,